नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रश्मि, आपकी गार्डनर दोस्त, और आप देख रहे हैं Rashmi a nature lover. Friends, इस प्यारे प्यारे खूबसूरत लीलियम के साथ आपका बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए कितना खूबसूरत फूल है और पता है ये मेरे गार्डन में विंटर में करीब चार पाँच साल से हर साल ये मेरे गार्डन की शोभा बढ़ाता रहता है। और मेरा ये फेवरेट फ्लावर है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और फ्रेंड्स, इसको मैंने ये देखिए बल्ब से ग्रो किया था। चार नहीं पांच बल्ब मैंने लगाए थे फ्रेंड्स, जिसमें से चार तो निकले, बट एक जो बल्ब था वो मेरा पता नहीं क्यों उसमें फ्लावर नहीं आए। वो उसको मैं अभी आपको दिखाती हूँ दोबारा और फिर से मैं लगाऊंगी और पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, फिर आपको समझ में भी आ जाएगा कि इसको बल्ब से कैसे ग्रो करते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, इसमें दो फ्लावर्स आए थे येलो कलर के। इसका वीडियो भी मैंने आपको शो किया था, दिखाया था। इसमें येलो कलर के flowers बहुत ही खूबसूरत थे। लेकिन पता है इसकी जो एक, इस फ्लावर की जो एक बात है जो मुझे नहीं पसंद आती है वो ये है कि ये पहली बात तो सिर्फ सीज़न में एक ही बार फूल देता है, उसके बाद ये झड़ जाने के बाद फ्लावर नहीं देता है। और दूसरी चीज़ है कि कुछ दिन तो ये बहुत ही प्यारा लगता है, पर धीरे धीरे इसमें से फ्लावर झड़ जाते हैं। और ये देखिए मेरा दूसरा प्लांट है जिसमें करीब पाँच पाँच जो बर्ड्स हैं, कलियां हैं, वो आई हुई हैं और इसका कलर मुझे नहीं पता है। और ये देखिए ये दूसरा बल्ब है, दो बल्ब मैंने एक साथ लगाए थे, दोनों ही कंट्रास्ट फ्लावर हैं, एक येलो कलर है और एक रेड कलर है। बहुत ही खूबसूरत है और उसके साथ साथ कलियां भी बहुत ज़्यादा आई हुई हैं। इनको देख के मुझे भी बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है, बहुत खुशी मिलती है फ्रेंड्स। ये जब ऐसे हंसते मुस्कुराते हुए flowers दिखाई देते हैं तो बहुत प्यारे लगते हैं। ये देखिए वो बल्ब है जो ग्रो नहीं किया, बट इसमें मल्टीप्लिकेशन देखिए स्टार्ट हो गया है फ्रेंड्स। आज मैं इसको निकाल रही हूँ और दोबारा इसको फिर से ग्रो करूँगी। और एक बात और मैं करना चाह रही थी कि जो ये लीलियम है, मैंने देखा कि लीलियम एक बार अगर फ्लावर दे देता है तो वो दोबारा रीब्लूम कैसे लिया जाए, उस उस फ्लावर से कैसे रीब्लूम कर सकते हैं हम, उसको हम पूरा प्रोसेस इस वीडियो में समझेंगे। तो ये देखिए, पहली बात तो ये है कि इसमें देखिए ऊपर का जो पार्ट है वो ऐसा और नीचे इसमें जो है रूट्स आ जाती हैं, जड़ें आ जाती हैं। इन जड़ों को हमें क्या करना है, कैसे लगाना है, चलिए ये मैं तो चलिए देख लेते हैं कि अब ये जो Asiatic Lily है इसके बल्ब को कैसे ग्रो करते हैं। फ्रेंड्स ये वो एक बल्ब है जिसमें देखिए जड़ आपको दिख रही हैं, ये जड़ वाला पार्ट है, ये मिट्टी के अंदर होता है और ऊपर वाला जो दिख रहा है वो ऊपर हमें मिट्टी से ऊपर रखना है। <clears throat> तो जो ये हमारा जड़ है ये बहुत अंदर नहीं होना चाहिए, सिर्फ हमें इसकी जड़ों को जितना ये मिट्टी में दब सके सिर्फ उतना ही हमें मिट्टी में डालना है, बाकी पार्ट को हमें ऊपर रखना है। तो और हल्के हाथों से हमें इसको प्रेस कर देना है और इसको हल्का सा चारों तरफ मिट्टी डाल के इनको हल्के हाथ से प्रेस करके दबा देना है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा इसमें मिट्टी नहीं डालनी है क्योंकि इसमें से यहीं से ही जो इसकी शूट निकलेंगे वो यहीं से आसपास से ही निकलेंगे, तो इनको हमें ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर रखना है, बहुत ज़्यादा दबाना नहीं है। और दूसरी बात और है फ्रेंड्स, ये विंटर फ्लावर है तो विंटर का जो फ्लावर होता है वो मार्च अप्रैल तक ही फ्लावर देता है। लेकिन अगर इनकी केयर अगर हम करें, Asiatic Lily जो है इनकी अगर हम केयर करें तो ये ब्लूमिंग और भी टाइम तक कर सकता है। तो इसकी केयर के बारे में बात कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जैसे अप्रैल के बाद मोस्टली लोग क्या करते हैं कि इसके बल्ब को निकाल लेते हैं, लेकिन मैं नहीं निकालती हूँ, बल्ब को इसी में रहने देती हूँ क्योंकि इसमें मल्टीप्लिकेशन हो, होता रहता है और इसमें मल्टीप्लाई होके न्यू प्लांट उसी में से बनते रहते हैं, निकलते रहते हैं और वही फिर आगे चल के रीब्लूम करते हैं। तो ये मेरा सीक्रेट है रीब्लूम कैसे किया जाए। तो फ्रेंड्स, बाकी मैं इसमें अब दिखाना चाहूँगी कि अगर ब्लूमिंग हो चुकी है उसके बाद हमें प्लांट्स के साथ क्या करना है। सबसे पहले तो जो प्लांट ब्लूम कर चुका है, जैसे मेरा ये वाला प्लांट देखिए, इसमें ब्लूमिंग हो चुकी है और इसके जो फ्लावर हैं वो झड़ चुके हैं। तो अब इसका आ, थोड़े दिनों बाद आपको क्या करना है कि इसको एक, एक या दो इंच के ऊपर ये हमें इसको कट कर देना है। मैं आपको दिखा रही हूँ। और कट कैसे करना है, आप नाइफ़ को क्या करेंगे, इसको स्टरलाइज़ कर लेंगे ताकि उसमें किसी भी फंगस के लगने का डर ना हो। और दो से तीन इंच ऊपर हमें इसको काट देना है। काटते क्यों हैं फ्रेंड, ये भी जान लेते हैं। काटते इसलिए हैं क्योंकि ये प्लांट काफ़ी बड़ा है और इसको पूरे प्लांट को फिर एनर्जी देनी होती है, जो कि हमें अब एनर्जी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ब्लूमिंग होनी नहीं है तो एनर्जी की ज़रूरत नहीं है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, उस एनर्जी को हमें कहाँ देना है, इसके बल्ब में देना है, इसके जो बाकी पार्ट्स हैं उनमें नहीं देना है। तो इसलिए हम इसको काट देते हैं ताकि जो रीग्रोथ हो सके, इसमें दोबारा जो ग्रोथ है वो हेल्दी हो सके, वो एनर्जी उधर ट्रांसफ़र हो सके। तो इसलिए हमें इसको काटना है। तो देखिए ये इस तरीके से हमने इसको काट दिया है। काटने के बाद संभाल के काटना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ही थोड़ा सा नाजुक प्लांट होता है और बहुत आराम से कट भी जाता है।
तो काटने के बाद हमें इसकी थोड़ी सी गुड़ाई कर देनी है। अब क्या होगा कि इसका जो एनर्जी है वो बाकी यहीं पे चारों तरफ ही इसमें एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाएगा और यहाँ पे एक तो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा किसका, जो हमारा बल्ब है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा और उसमें और नए नए बल्ब बनने स्टार्ट हो जाएंगे और उनके साथ ही नए प्लांट्स भी उगेंगे और वही नए प्लांट हमें दोबारा रीब्लूम देंगे। तो एक बार जब ये ब्लूम दे देता है तो इसमें जो है उर्वरक शक्ति जो है कम हो जाती है। तो उसके लिए भी हमें क्या करना है, इनको खाद पानी तो देना पड़ेगा क्योंकि हमने इसमें पूरा ब्लूमिंग ले लिया है, इसकी सारी एनर्जी ले ली है। तो इसको और एनर्जी और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हमें क्या करना है, इन इन इनमें जो है खाद पानी भी देना है। तो आ, मैं दिखाती हूँ इसको कैसे करना है। फ्रेंड्स ये मेरा दूसरा प्लांट है क्योंकि मैंने एक एक ही पॉट में लगभग दो दो बल्ब लगाए थे। तो एक तो ये वाला है जिसने ब्लूम किया और उसके बाद उसकी लाइफ साइकिल ख़त्म हो गई और उसको दोबारा हमने काट दिया। ये दूसरा प्लांट है जिसमें अभी ब्लूमिंग नहीं हुई है और ये भी बहुत ही हेल्दी प्लांट है। और क्या करूँगी मैं इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये गाय से निर्मित केचुआ खाद है जो मैंने तो मार्केट से लिया है, पर मोस्टली मैं क्या करती हूँ कि जो मेरा किचन वेस्ट है उससे जो हमारा खाद बनता है, पत्तियों की खाद, किचन वेस्ट से बना खाद और नीम खली और वर्मी कंपोस्ट खुद जो बनाया है वो वही सब यूज़ करती हूँ। लेकिन आप ले सकते हैं मार्केट से भी। और केचुआ खाद बहुत अच्छा होता है, जो गाय के गोबर से बना केचुआ खाद होता है बहुत ही अच्छा होता है। उसमें एन पी के होते हैं, नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, जो कि ये सारे जो है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो प्लांट्स के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं और इन्हीं से प्लांट हेल्दी होता है। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे यूज़ किए करेंगे। तो सबसे पहले तो आज ही मैं इसको खोल रही हूँ और इसको गुड़ाई किया। गुड़ाई करने के बाद हमने प्लांट में थोड़ा थोड़ा सा लगभग एक एक मुट्ठी इसमें हमने इसको अपने पौधों को दे दिया है। तो इससे क्या होगा कि इसमें जो इसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होने के बाद जो इसमें कमी हुई होगी, जिन फर्टिलाइज़र्स की कमी हुई होगी, जिसमें जो एलिमेंट इसको कम हुए होंगे वो कंप्लीट इसको फिर से मिल जाएंगे और दोबारा ये अपनी साइकिल कंप्लीट कर सकेगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमने इसमें डाल दिया है। डालने के बाद क्या करना है, आपको फिर से दोबारा गुड़ाई करना है ताकि जो मिट्टी है वो पूरा चारों तरफ इसमें हो जाए और उसकी जड़ों को भी मिल जाए मिट्टी में। एक तो ये मिल जाए अच्छे से और मिलने के बाद ये अपनी जड़ों से इन इन सारे एलिमेंट्स को ले सके प्लांट जो है और हेल्दी ग्रोथ भी कर सके। तो फ्रेंड्स एक बात और है, इसका जो इसके बाद यानी जो हमने इसमें तो पहले गुड़ाई किया, गुड़ाई करने के बाद हाँ ये देखिए, ये तो कुछ प्लांट्स मैंने इसमें ऐसे कटिंग लगा दी थी, पिटूनिया के हैं और ये देखिए, ये भी चल पड़े हैं। तो मैं तो थोड़े बहुत एक्सपेरिमेंट इसी तरीके से करती रहती हूँ, आप भी आजमा सकते हैं। पिटूनिया अगर आपके पास है तो उनकी छोटी छोटी कटिंग्स लेके आप ऐसे लगा दीजिए, ये बहुत अच्छे से फिर से ग्रो कर जाएँगे और अभी तो ये अप्रैल तक इसमें अच्छे से फ्लावरिंग भी होगी। तो अगर गर्मी टेम्परेचर कम रहा तो इसमें फ्लावरिंग पॉसिबल है। इसके बाद गुड़ाई करने के बाद फ्रेंड्स एक काम ज़रूर करना है, पानी देना है, क्योंकि पानी देते ही इसमें जो सारे एलिमेंट्स हैं वो मिट्टी के अंदर चले जाएँगे और अंदर जाने के बाद ये लिक्विड फॉर्म में इसको जो जड़ें हैं वो बहुत आराम से इसको आसानी से ले सकती हैं। तो पानी भी ऐसे ही इनको बहुत ज़्यादा नहीं, इनको या तो आप पाइप से मत दीजिए, किसी छोटे से पॉट में करके इनको हल्के हाथ से धीरे धीरे ही देना है बचा के। और उसके बाद आप इनको पानी बराबर नहीं देना है, करीब तीसरे चौथे दिन फिर से इनको पानी देना है। फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो मैं समाप्त कर रही हूँ और फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जानकारी दूसरी जानकारी के साथ। और आशा करती हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और तब तक के लिए बाय बाय।